हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं PM Agarwal, target at G O V jobs channel में आपका स्वागत करता हूं। आज का विषय है रचना के आधार पर क्रिया भेद। दोस्तों, रचना के आधार पर क्रिया भेद में मुख्य क्रिया, नामधातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया व तात्कालिक क्रिया पहले वाली वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे संयुक्त क्रिया, सहायक क्रिया, रंजक क्रिया, सजातीय क्रिया व आज्ञार्थक क्रिया। तो देखते हैं संयुक्त क्रिया। संयुक्त क्रिया पढ़ने से पहले वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दें, अर्थात लाइक एंड शेयर करना न भूलें। तो देखते हैं संयुक्त क्रिया। संयुक्त क्रिया जिस वाक्य में दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर एक ही क्रिया अर्थात एक ही काम को पूर्ण करती है, यानी क्रिया दो या दो से अधिक क्रियाएं हो सकती है, वो मिलकर के किसी एक काम को पूरा करती है, एक काम को पूर्ण करती है, वह संयुक्त क्रिया कहलाती है, वह संयुक्त क्रिया कहलाती है। जैसे वह मेरे घर पर आ जाया करता है, तो यहाँ पर वह कर्ता अर्थात सर्वनाम, मेरे घर आया आना क्रिया, जाया जाना क्रिया, कर्ता अर्थात करना क्रिया। यहाँ पर तीन क्रियाएं मिलकर एक काम को पूरा, एक कार्य को पूरा करती है। यानी वह जो व्यक्ति है वह मेरे घर पर आया जाया करता है, आया जाया करता है, अर्थात यहाँ पर आ, आना जाना करना ये तीनों क्रियाएं मिलकर एक काम को पूरा करती है, अर्थात घर पर आया जाया करना। तो यहाँ पर संयुक्त क्रिया है। अगला उदाहरण है, वह मैदान में दौड़ता चला गया, वह मैदान में दौड़ता चला गया, तो दौड़ना, चलना, गया, ये क्रियाएं हैं। यहाँ पर दो क्रियाएं हैं जो मिलकर एक काम को पूरा करती है। अगला उदाहरण है, सोनू ने दूध पी लिया, तो यहाँ पे पीना और लेना दो क्रियाएं हैं, तो यहाँ पर संयुक्त क्रिया हो गई। दोस्तों संयुक्त क्रिया नाम से स्पष्ट है, संयुक्त दो या दो से अधिक, चाहे वह शब्द हो, चाहे क्रियाएं हो या वर्ण हो, मिलकर दो या दो से अधिक शब्द वर्ण क्रियाएं मिलकर संयुक्त का निर्माण करती है। संयुक्त का मतलब हो गया दो या दो से अधिक, चाहे वो किस कोई भी चीज़ हो, दो या दो से अधिक मिलकर संयुक्त बनता है। तो यहाँ पर दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर संयुक्त क्रिया बनती है। अगला उदाहरण है, सुधा उपन्यास पढ़ने लगी, तो पढ़ना और लगना यहाँ पर क्रियाएं हैं। मेहमान चले गए होंगे, तो चलना और गए यहाँ पर क्रियाएं हैं, जो दो क्रियाएं मिलकर संयुक्त क्रिया का निर्माण करती है। तो दोस्तों संयुक्त क्रिया जिस वाक्य में दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर किसी एक कार्य को या एक काम को पूर्ण करती है वह संयुक्त क्रिया कहलाती है।
अगली क्रिया हमारी सहायक क्रिया। वाक्य में मुख्य क्रिया की सहायता करने वाली क्रियाओं को सहायक क्रिया कहते हैं। यानी मुख्य क्रिया की सहायता करने वाली क्रियाएं कौन सी होती है? सहायक क्रिया। मुख्य क्रिया की सहायता करने वाली क्रियाओं को सहायक क्रिया कहते हैं। जैसे कविता ने कविता लिखी, तो यहाँ पे लिखना मुख्य क्रिया है, थी उसकी सहायक क्रिया है, यानी मुख्य क्रिया की सहायता करने वाली सहायक क्रिया। तो यहाँ पे लिखना तो है मुख्य क्रिया और थी है सहायक क्रिया। वर्तिका ने चित्र बनाया, तो बनाना तो यहाँ पर मुख्य क्रिया है, उसकी सहायता करने वाली क्रिया अर्थात सहायक क्रिया। अगला उदाहरण है, अध्यापक समाचार पत्र पढ़ रहा था, तो पढ़ना मुख्य क्रिया, रहा था उसकी सहायता करने वाली क्रिया अर्थात सहायक क्रिया। श्रेया खाना बना रही है, तो खाना बनाना तो मुख्य क्रिया है, रही है सहायक क्रिया है। बच्चा हंस रहा है, तो हंसना मुख्य क्रिया, रहा है सहायक क्रिया। तो दोस्तों सहायक क्रिया है, हैं, रहा है, रही है, रहे हैं, था, थे, थी आदि दोस्तों ये सब सहायक क्रियाएं होती है जो मुख्य क्रियाओं की सहायता करती है, अर्थात मुख्य क्रिया की सहायता करने में सहयोग करती है, इसलिए इसे सहायक क्रिया कहते हैं। ध्यान देने योग्य बात है दोस्तों कि जहां वाक्य में कोई मुख्य क्रिया न हो, किसी वाक्य में कोई भी मुख्य क्रिया न हो, वहां इन सहायक क्रियाओं में से ही कोई मुख्य क्रिया बन जाती है। जैसे मेज पर पुस्तक है, तो यहाँ पर कोई मुख्य क्रिया नहीं है, परंतु है सहायक क्रिया है, पुस्तक के साथ में है लगा है, ये है सहायक क्रिया है, तो यहाँ पर दोस्तों ये सहायक क्रिया ही मुख्य क्रिया बन जाएगी। यहाँ पर है जो शब्द है, है जो सहायक क्रिया है, यही मुख्य क्रिया का कार्य करेगी। अगला उदाहरण है, मैं जाऊंगा, तो यहाँ पे जाऊंगा, यहाँ की मुख्य क्रिया, मुख्य क्रिया का मूल अंश जाना है, मुख्य क्रिया का मूल अंश अर्थात मुख्य क्रिया जाना है, यहाँ से क्रिया नहीं है। गा गे गी यहाँ पर प्रत्यय लगा हुआ है, ऐसी क्रियाओं में जिनमें गा गे गी लगा हो वे प्रत्यय होते हैं। देखो लिखा मैंने, जिन क्रियाओं में गा गे गी लगा हो यह सहायक क्रिया नहीं बल्कि क्रियाओं में लगा प्रत्यय है। जिन क्रियाओं में गा गे गी लगा हो वे सहायक क्रिया नहीं है बल्कि मुख्य क्रिया में प्रत्यय लगा होता है। जैसे मैं जाऊंगा, तो यहाँ पे जाना तो मुख्य क्रिया है, गा प्रत्यय लगा है। मैं आऊँगा, मैं नहाऊंगा, मैं उधर जाऊंगा, तो इन इन वाक्यों में गा शब्द लगा, ये प्रत्यय है। वह जाएगा, तो यहाँ पे जाना तो मुख्य क्रिया है, गा प्रत्यय लगा हुआ है। ये विशेष ध्यान देने की बात है कि जहाँ पर कोई मुख्य क्रिया नहीं होती है परंतु सहायक क्रिया होती है तो उस वाक्य में सहायक क्रिया कोई मुख्य क्रिया मान लिया जाता है। अगली क्या क्रिया है हमारी रंजक क्रिया।
जब कोई क्रिया मुख्य क्रिया के साथ जुड़कर मुख्य क्रिया को और अधिक प्रभावशाली बनाती है, यानी रंजक क्रिया कौन सी होती है? मुख्य क्रिया के साथ जुड़कर, यानी आती तो मुख्य क्रिया के साथ है परंतु मुख्य क्रिया को प्रभावशाली भी बनाती है, उसे रंजक क्रिया कहते हैं, उसे रंजक क्रिया कहते हैं। जैसे सोनू को रोना आ गया, यहाँ पे रोना तो मुख्य क्रिया है, गया सहायक क्रिया है, आना रंजक क्रिया है। क्योंकि आ गया तो ये तो नहीं कोई व्यक्ति को चलकर आ गया है, तो सोनू को जो रोना आ रहा था उसको वह प्रभावशाली बना रही है, रोना क्रिया को प्रभावशाली बना रहा है कि सोनू को रोना आ गया, इसलिए यहाँ पर आना रंजक क्रिया है। अगला उदाहरण है, सोहन अधिकतर घूमा करता है, तो यहाँ पर मुख्य क्रिया है घूमना, मुख्य क्रिया है घूमना, और घूमना का सहयोग करने वाली, उसे और अधिक प्रभावशाली बनाने वाली क्रिया है कर्ता, अर्थात यहाँ पर करना है रंजक क्रिया और है है सहायक क्रिया, है शब्द है वह सहायक क्रिया कि घूमना जो मुख्य क्रिया उसको और अधिक प्रभावशाली बना रही है, ये करना अर्थात रंजक क्रिया। ऐसे अगला उदाहरण है, आतंकवादी मारा गया, आतंकवादी मारा गया, तो यहाँ पे मारना मुख्य क्रिया है। गया का मतलब ये नहीं है कि आतंकवादी गया, गया नहीं है, मारने की क्रिया को प्रभावशाली बना रहा है, उसे मुख्य बना रहा है। आतंकवादी मारा गया अर्थात मुख्य क्रिया की सहायता करने वाली क्रिया कौन सी होती है? प्रभावशाली बनाने वाली क्रिया रंजक क्रिया, तो यहाँ पर गया रंजक क्रिया है। वह चिल्ला उठी है, वह चिल्ला उठी है, यहाँ पे चिल्लाना मुख्य क्रिया, उसकी सहायता उसे प्रभावशाली बनाने वाली क्रिया उठना। ठंडी हवा चलने लगी, ऐसे ये उदाहरण है। तो दोस्तों ये हम ये हो गई हमारी रंजक क्रिया। अगली क्रिया सजातीय क्रिया, तो देखते हैं सजातीय क्रिया। जिस वाक्य में कर्म और क्रिया दोनों एक ही धातु से बनकर साथ प्रयुक्त होते हैं, सजातीय क्रिया यानी कर्म और क्रिया दोनों एक ही धातु के मूल अंश से बने हो, वहाँ सजातीय क्रिया होती है। जैसे भारत ने लड़ाई लड़ी, भारत ने लड़ाई लड़ी, तो यहाँ पे लड़ाई और लड़ी दोनों का मूल अंश लड़ना है, ये लड़ना शब्द से बने। लड़ाई और लड़ी के मूल धातु हैं, धातु के मूल अंश है लड़, ये लड़ से लड़ाई और लड़ से लड़ी बना है। तो यहाँ पर भारत ने लड़ाई लड़ी, इसमें कर्म है लड़ाई और लड़ी क्रिया दोनों एक ही धातु से बने हैं, तो इस वाक्य में सजातीय क्रिया है। अगला, उसने चढ़ाई चढ़ी, तो यहाँ पे चढ़ाई कर्म है, चढ़ी यानी चढ़ना चढ़ना क्रिया है तो चढ़ाई और चढ़ना दोनों ही एक ही धातु से बने हैं, यहाँ पर सजातीय क्रिया दोस्तों। अगला है आज्ञार्थक क्रिया। क्रिया के जिस रूप से आज्ञा, अनुमति, उपदेश, अनुरोध, प्रार्थना का बोध हो उसे आज्ञार्थक क्रिया कहते हैं। यानी ऐसी क्रियाएं जिनमें आज्ञा, अनुमति, उपदेश, अनुरोध, प्रार्थना का बोध होता है या ऐसे ऐसे शब्दों का आभास होता है उसे आज्ञार्थक क्रिया कहते हैं। इसे विधि क्रिया भी कहते हैं। आज्ञार्थक क्रिया को विधि क्रिया भी कहते हैं। जैसे कृपया मेरी सहायता करो, यहाँ पर प्रार्थना का भाव है, कृपया करके मेरी सहायता करो या कीजिए। सदा सच बोलो, यहाँ पर उपदेश का भाव आ रहा है। यहाँ बैठिए, अनुरोध किया गया है। तुम सब मंदिर चले जाओ, तुम सब मंदिर चले जाओ, यहाँ पर भी किसका भाव है? किसका भाव है? उपदेश का। सारे भारत देशवासी राष्ट्रभाषा हिंदी का सम्मान करे, यहाँ पर भी क्या है? उपदेश का भाव है। तो जिन क्रियाओं के साथ, जिन क्रियाओं के क्रियाओं के साथ आज्ञा, अनुमति, उपदेश, अनुरोध, प्रार्थना का भाव हो उसे आज्ञार्थक क्रिया कहते हैं। दोस्तों ये वीडियो पसंद आया आया होगा तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना न भूलें। धन्यवाद दोस्तों।